सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत यानी कि Renewable Energy Sources के बारे में। दोस्तों इसके बारे में हमने एक सुबह वीडियो बता बनाई थी, उसके अंदर आपको बताया था कि इसमें से कितने क्वेश्चन आज तक आए हैं और किस तरह से इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों वो टारगेट बेस होते हैं कि भारत ने 2030 तक कितना टारगेट रखा है, बायोगैस से कितना टारगेट रखा है, हाइड्रो पावर से कितना टारगेट रखा है। तो इन सभी के बारे में हमें पता होना ज़रूरी है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम Renewable Energy के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जानने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मॉक टेस्ट देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
चलिए दोस्तों सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि नवीकरणीय ऊर्जा होती क्या है, ये हमें पता होना चाहिए कि Renewable Energy क्या होती है। देखिए जो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जो एक बार यूज़ करने के बाद दोबारा इस्तेमाल करने के लायक हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कहते हैं। अब देखिए कुछ हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं जिससे आपको बिल्कुल आसानी से ये समझ में आ जाए। जैसे कि हमारे पास सूर्य की किरणें होती है तो उससे क्या है कि हम बार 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 इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। सूर्य की जो किरणें हैं वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। इसी तरीके से जो पवन चक्की है, हवा है, हवा से हम बिजली बनाते हैं तो वो भी जल्दी से ख़त्म नहीं होती। और उसके बाद जैसे कि हमारे पास बायोमास है, बायोमास जैसे कि गोबर गैस प्लांट की बात वगैरह की जाती है तो उनसे भी एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है। और उसके विपरीत अगर हम बात करें नॉन Renewable Energy की, यानी कि ऐसे एनर्जी सोर्सेज जो एक बार यूज़ होने के बाद दोबारा यूज़ ना हो उसके, जैसे कि हम बात करें डीजल की बात करें, पेट्रोल की बात करें, इससे हम बिजली बना सकते हैं, यानी बना सकते हैं, लेकिन एक बार पेट्रोल को यूज़ करने के बाद हम उसे दोबारा यूज़ नहीं कर सकते। और आपने सुना भी होगा कि पेट्रोल जो है वो धीरे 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 ख़त्म होता हुआ जा रहा है। अब हम इसमें ये देखते हैं दोस्तों हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। अब देखिए जो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत का जो ऊर्जा मंत्रालय बनाया गया है उसके आंकड़ों के मुताबिक भारत के अंदर कुल अक्षय ऊर्जा उत्पादन कितना है, 8,96,602 मेगावाट है। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता दूं कि अक्षय ऊर्जा को हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत भी कहते हैं, ये दोनों के दोनों सेम चीज़ है।
और एक और चीज़ जैसे इसके अंदर जो राजस्थान के अंदर सौर ऊर्जा से उत्पादन किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी का, वो भारत का सबसे पहले नंबर पर राज्य आता है। और उसके बाद पे जो दूसरे नंबर पर आता है वो दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर, और तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र का स्थान आता है जो Renewable Energy प्रोड्यूस करता है। और इसके बाद जैसे और भी काफ़ी सारी जानकारी हमने यहाँ पे दी हुई है, आप ये सभी की सभी पढ़ लेना एक बार। और इसके बाद जैसे कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो हम देख लेते हैं। जैसे नंबर दो पे इन्होंने दिया है, कुल स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में भारत दुनिया में चौथे स्थान पर आता है। यानी कि पवन चक्की वगैरह से, यानी कि पवन से जो भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है वो भारत का चौथा स्थान आता है पूरी दुनिया के अंदर। ये क्वेश्चन भी आ सकता है दोस्तों। और उसके बाद में जैसे हम बात करें कि ऑप्शन नंबर चार इन्होंने दिया है, वर्तमान में भारत के पास नवीकरणीय स्रोतों से अट्ठावन पॉइंट तीस मेगावाट ऊर्जा उत्पादन की अक्षमता है। अब देखिए भारत में जो भी हमारे पास नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है वो जो जितनी भी टोटल एनर्जी हम प्रोड्यूस करते हैं, चाहे वो Renewable Energy सोर्सेज हो या नॉन Renewable Energy सोर्सेज हो, उसमें कितना भाग है दोस्तों, अट्ठावन पॉइंट तीस मेगावाट है। और अगर इसे परसेंटेज की बात करें तो दोस्तों अठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत इसका हिस्सा है। वो किसका दोस्तों, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से हम अठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत इलेक्ट्रिसिटी या एनर्जी अपनी प्रोड्यूस करते हैं। उस, उसके बाद में दोस्तों जैसे कि पाँच पे भारत की कुल सौर ऊर्जा उत्पादन अक्षमता 2030 तक सौर क्षमता का आठ प्रतिशत होने की उम्मीद है। और उसके बाद में एक और जो चीज़ हमारे लिए इम्पोर्टेंट है दोस्तों, निष्कर्ष में यह कहा जा सकता है कि भारत शीघ्र ही अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में दुनिया में एक उत्कृष्ट स्थान हासिल कर लेगा। और इसके ऊपर दोस्तों नई दिल्ली के अंदर एक जो सम्मेलन है उसका आयोजन हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय सौर अलायंस शिखर सम्मेलन हुआ था। तो इसमें ये क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय सौर अलायंस शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था, ये न्यू दिल्ली के अंदर हुआ था दोस्तों। तो ये बात हमें पता होना चाहिए। और इसके अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ पे पढ़ लेना, बिल्कुल आसानी से आपको पूरी चीज़ समझ में आ जाएगी। और यही चीज़ हमने दोस्तों यहाँ पे इंग्लिश में भी दी हुई है दोस्तों, अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहें तो इंग्लिश में भी इसको पढ़ सकते हैं। और उसके बाद कुछ और मेन पॉइंट है वो भी हम देख लेते हैं। अब देखिए इसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो हम देख लेते हैं। देखिए भारत 2019 के अंदर जो काउंटिंग वगैरह की गई थी तो उसमें क्या निकल के आया था कि भारत की कुल बिजली उत्पादन यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं भारत के अंदर टोटल, उसका मिश्रण क्या है वो इन्होंने बताया था कि अक्षय ऊर्जा यानी कि Renewable Energy का जो हिस्सा है वो कितना है, पैंतीस प्रतिशत है, कोयले का कितना है, पचपन प्रतिशत है, परमाणु ऊर्जा से हम इलेक्ट्रिसिटी अभी दो प्रतिशत बना रहे हैं और छोटे हाइड्रो और अन्य स्रोतों से आठ प्रतिशत इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। तो दोस्तों ये भी हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है।
और, और इसके अंदर जैसे कि हम बात करें यहाँ पे एक और, हाँ ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आया था हमारे पहले एग्जाम में आ चुका है। इन्होंने पूछा हुआ था कि 2027 तक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से बिजली की कुल अक्षमता कितनी है, वो इन्होंने पूछी हुई थी। तो इसका आंसर, तो दोस्तों इसका आंसर सत्तावन प्रतिशत था। तो ये चीज़ हमें ध्यान में होना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों 2027 के ब्लू प्रिंट के अनुसार भारत का लक्ष्य नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से कितना है दोस्तों, दो सौ पिचहत्तर गीगावाट है और 72 गीगावाट पन बिजली से है और 15 गीगावाट दोस्तों परमाणु ऊर्जा से है और अन्य स्रोतों से कितना है दोस्तों, 100 मेगा, अ, गीगावाट इन्होंने दिया हुआ है। तो दोस्तों ये भी आप थोड़ा ध्यान में दे लेना क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। और दोस्तों अगर आप इंग्लिश में पढ़ना चाहें तो ये इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। ये देखिए, ये जो ऊपर दिया हुआ है हमने, ये पूरा इंग्लिश के अंदर दिया हुआ है और नीचे हमने हिंदी में दे रखा है। और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे इसके अंदर और क्या चीज़ें हैं। देश की कुल बिजली उत्पादन क्षमता में अक्षय ऊर्जा का हो-, अ, हिस्सा 2022 तक बढ़कर 18% तक पहुंच जाएगा और अभी कितना दोस्तों, ये 7.8% तक है। और आगे देखिए दोस्तों, अक्टूबर 2019 तक जो भी काउंटिंग वगैरह हुई थी उसके अनुसार क्या है कि भारत के पास 31 मार्च 2030 तक 450 गीगावाट का नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत लक्ष्य रखा गया है। तो दोस्तों ये चीज़ हमें ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले जो ये लक्ष्य था दोस्तों वो था साढ़े तीन सौ गीगावाट था और अब कितना हो गया, साढ़े चार सौ गीगावाट हो गया। ये हमें चीज़ ध्यान में रखना ज़रूरी है। और उसके बाद में दोस्तों ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें से करीब 4 से 5 बार क्वेश्चन आ चुके हैं। इस, इस पॉइंट को हम अच्छे से देखते हैं। भारत सरकार ने नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों द्वारा वर्ष 2022 तक एक सौ पिचहत्तर गीगावाट ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया है। ये क्वेश्चन दोस्तों पहले आ चुका है कि 2022 तक कितना लक्ष्य निर्धारित किया गया है दोस्तों, तो इसका आंसर है एक सौ पिचहत्तर गीगावाट, अ, निर्धारित किया गया है। और उसके बाद दोस्तों जो एक सौ पिचहत्तर है वो डिवाइड किसके अंदर किया गया है वो हम देख लेते हैं। इसके अंतर्गत 60 गीगावाट पवन ऊर्जा से, 100 गीगावाट सौर ऊर्जा से, 10 गीगावाट वायु ऊर्जा से और 5 गीगावाट छोटे जल विद्युत ऊर्जा संयंत्रों का निर्धारित किया गया है। और यहाँ पे जैसे हमने इंग्लिश में भी दे रखा है, यहाँ पे आप देख लेना अगर किसी को ये ना पता चले कि पवन ऊर्जा को क्या कहते हैं और जल विद्युत ऊर्जा को क्या कहते हैं, तो वो आप यहाँ पे देख लेना, बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ कि ये जो पॉइंट है दोस्तों, ये पॉइंट आप अच्छे से कर लेना क्योंकि इसमें से अभी तक तीन बार, तीन से चार बार क्वेश्चन आ चुके हैं और आगे भी इसमें से क्वेश्चन आने की संभावना है।
दोस्तों और भी यहाँ पे कई चीज़ें दी हुई है, आप ये आसानी से पढ़ लेना, बिल्कुल आसान है और ये पढ़ ज़रूर लेना दोस्तों क्योंकि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। और उसके बाद में अगर हम बात करें दोस्तों, ये भी आप पढ़ लेना, इंग्लिश हिंदी दोनों में दिया हुआ है हमने। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने एक चार्ट भी बनाया हुआ है, ये आप चार्ट देखना चाहे तो ये भी देख सकते हैं कि विंड पावर जो है उससे कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है या मेगावाट के अंदर। ये हमने बात की थी कि 60 मेगावाट प्रोड्यूस होती है, सोलर पावर से 100 मेगावाट की हमने बात की थी। और दोस्तों एक जो क्वेश्चन है इसमें से ये बन सकता है दोस्तों कि जो हमारे Renewable Energy Sources हैं उनको क्रम वाइज हमें लगाना है, यानी सबसे पहले आएगा दोस्तों हमारा सोलर एनर्जी आएगा, और फिर आएगा हमारे पास विंड पावर आएगा, और फिर आएगा हमारे पास बायोमास आएगा, और फिर आएगा ये शायद स्मॉल हाइड्रो पावर आएगा। तो ये चीज़ें हाँ आप देख लेना दोस्तों किसकी जो अक्षमता ज़्यादा निर्धारित की गई। जैसे ये देखिए, ये मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, इसमें देख लेना दोस्तों, इसमें से मैं बार बार कह रहा हूँ कि तीन से चार बार क्वेश्चन आ चुके हैं। और एक क्वेश्चन इसमें से ये भी आया था कि जो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है उनको क्रम वाइज लगाइए, सबसे ज़्यादा जो टारगेट है वो किसका रखा गया है, फिर किसका, फिर किसका, ठीक है। तो ये दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और उसके और दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के पीडीएफ स्टडी नोट्स देते हैं, प्लस में हम आपको 2012 से लेकर 2019 तक ओल्ड पेपर क्वेश्चन देते हैं। और उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि सभी सोर्सेज की मिला के चले, यानी कि वो रिन्यूएबल हो चाहे नॉन रिन्यूएबल हो, तो उनसे कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो वो भी यहाँ पे दी गई है। जैसे कि कोयले से कितना है, चौवन प्रतिशत है, और लार्ज हाइड्रो से है बारह प्रतिशत है, गैस से कितनी होती है छः पॉइंट नब्बे होती है। तो ये चीज़ें भी आप ध्यान में दे लेना दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस को आसानी से देख सकें।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।